cbse world में आपका स्वागत है। तो पहला चैप्टर हमारा मैथमेटिक्स क्लास 10 का कंप्लीट हो गया था। अब आज से हम सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो कि हमारा है पॉलिनॉमियल्स। तो इस लेक्चर में हम एक्सरसाइज 2.1 से रिलेटेड कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। सबसे पहली चीज, ये पॉलिनॉमियल है क्या? तो भैया पॉलिनॉमियल एक तरह का, एक खास तरीके का अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, यानी अलजेब्रा का ही सिस्टम है, उसी का एक पार्ट है ये। अब कुछ चीज़ें आपने लास्ट ईयर यानी क्लास 9 में पढ़ी होंगी कि फॉर एग्जांपल कोई पॉलिनॉमियल है a x square plus b x plus c, ठीक है, ऐसा कोई था आपका। इस ए को हम क्या कहते थे? कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, यानी एक्स स्क्वायर के पहले जो लिखा है वही है ए, और बी क्या है? कोफिशिएंट ऑफ एक्स, और सी क्या था? कांस्टेंट टर्म हमारा, ठीक है। अब ये जो प्लस साइन का लगा लगा के जो चीजें अलग होती थी उसको हम टर्म कहते हैं। जैसे ये आपका फर्स्ट टर्म हो गया, और ये बी एक्स वाला जो था आपका ये सेकेंड टर्म हो गया, ठीक है, और ये सी आपका थर्ड टर्म हो गया, ठीक है। तो इस पॉलिनोमियल के अंदर तीन टर्म है हमारे, पहला ए एक्स स्क्वायर, दूसरा बी एक्स, तीसरा सी। अब जो इस पॉलिनोमियल में x की यानी जो वेरिएबल होगा उसकी मैक्सिमम जो पावर होगी, जैसे यहां मैक्सिमम 2 है, ठीक है, इसको हम क्या कहते थे? डिग्री, ठीक है। डिग्री बोले तो मैक्सिमम या हाईएस्ट पावर, ठीक है, ऑफ x या y जो भी वेरिएबल होगा यहां, तो इसको हम डिग्री कहते थे, ठीक है। ये सब आप पढ़े थे, बस थोड़ा सा रिवाइज कर रहा हूं यहां पर, और सिर्फ उन्हीं चीजों को डिस्कस करूंगा जो अभी हमको जरूरत पड़ेगी इस चैप्टर में पढ़ने की, उतना बेसिक्स है यहाँ बताया जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए कोफिशिएंट क्या है, टर्म क्या है, डिग्री क्या है। अब फॉर एग्जाम्पल हमने कोई पॉलिनोमियल ले लिया x square plus two x, ठीक है, तो इसमें आप पूछूं कितने टर्म है, तो एक एक्स स्क्वायर हो गया और दूसरा टू एक्स हो गया, तो टर्म आपके टू हो गए। डिग्री क्या है, देखिए x के ऊपर यहाँ टू पावर है, यहाँ वन पावर है, मैक्सिमम पावर किसकी है, टू की, तो डिग्री इसकी टू हो जाएगी। x प्लस वन मैंने लिख दिया, अब टर्म कितना है, दो है, डिग्री इसकी क्या है, मैक्सिमम पावर डिग्री यानी वन हो गई। x क्यूब माइनस थ्री अगर मैंने लिख दिया तो टर्म यहां पर भी दो हैं, और देखिए अब पावर क्या हो गई, थ्री हो गई मैक्सिमम, तो डिग्री इसकी थ्री हो गई। तो ठीक है, आप डिग्री समझ गए, इसका काम पड़ेगा हमको, इसलिए मैं बता दिया आपको। और दूसरी बात, जो पावर होगी x की, वो एक होल नंबर होना चाहिए, यानी x की जो पावर होगी इस Polynomial के अंदर वो या तो जीरो हो, वन हो, टू हो, इसी तरह आगे आगे चलेगी, निगेटिव नहीं हो सकती और इसके अलावा और कोई दूसरा फ्रैक्शन नहीं हो सकता, एक होल नंबर ही होना चाहिए। जैसे मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर रूट एक्स प्लस थ्री लिख दूं तो इस रूट एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स की power one by two plus three. तो क्या ये Polynomial है? नहीं भैया, Polynomial नहीं है, क्योंकि पावर होल नंबर नहीं है, वन बाई टू एक होल नंबर नहीं है। दूसरा example x plus one by x लिख दिया हमने, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, x plus ये ऊपर जाएगा तो पावर इसकी माइनस हो जाएगी, तो आप देख रहे हैं ये माइनस वन जो है ये भी होल नंबर नहीं है, इसलिए ये भी Polynomial नहीं होगा। तो ये दोनों ही नॉट Polynomial है, ठीक है, Polynomial नहीं है। तो आप समझ गए क्या है, ये हो गया आपका बेसिक। एक चीज और है उसको भी देखते हैं। जैसे कोई Polynomial है, हमने लिखा ए एक्स प्लस बी, जहां ए जीरो नहीं होना चाहिए भैया, ठीक है। तो अब देख रहे हैं मैक्सिमम पावर एक्स की क्या है, वन है, तो डिग्री यहां वन हो जाएगी। इस तरह के Polynomial जिसकी डिग्री वन होती है उसको हम कहते हैं लीनियर Polynomial. ये लीनियर Polynomial हो गया। For example four x plus two, two x minus three, इसमें देख रहे हैं डिग्री वन है, इस तरह के हम Polynomial को कहेंगे लीनियर Polynomial है। दूसरा एक Polynomial है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं a x square plus b x plus c, यहां पर भी ए जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है, बाकी बी और सी जीरो हो सकता है, ए जीरो नहीं होना चाहिए। यहां देखिए मैक्सिमम पावर एक्स की क्या है, टू है, तो डिग्री टू हो गई। इस तरीके के Polynomial को हम कहेंगे क्वाड्रेटिक Polynomial, ठीक है। इसमें एग्जाम्पल के तौर पर x square minus two x plus five ले लीजिए, ठीक है, या एक्स स्क्वायर प्लस वन या माइनस वन कुछ भी ले सकते हैं, जहां पावर टू है। अब देखिए इसके अंदर क्या है, b की वैल्यू जीरो आ गई यहां पर, ठीक है, कोई x वाला टर्म यहां इसमें नहीं दिख रहा है, तो ये हो सकता है, लेकिन a zero नहीं होना चाहिए। तो ये सारे हो गए क्वाड्रेटिक Polynomial. तीसरा एक है जिसको हम लिख सकते हैं a x cube plus b x square plus c x plus d, यहां पर भी ए जीरो नहीं होना चाहिए, तो यहां मैक्सिमम पावर थ्री है तो ये थ्री डिग्री का हो गया, ठीक है, इसको हम कहेंगे क्यूबिक Polynomial, ठीक है, ये क्यूबिक Polynomial हो गया। For example x cube minus three, ठीक है, ले सकते हैं। तो ये चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी, डिग्री क्या होता है, लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक Polynomial क्या होता है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं जो अब हमारा टॉपिक है, यानी Zeroes of the Polynomial जो हमको पढ़ना है।
तो ये Zeroes of polynomial क्या है? जैसे कोई Polynomial है ए एक्स प्लस बी, तो x की क्या वैल्यू रखें कि ये जीरो हो जाए, ठीक है, x की वैल्यू क्या हो कि ये इक्वेशन बराबर जीरो हो जाए। फॉर एग्जाम्पल कोई क्वेश्चन ले लेते हैं x प्लस टू, तो x की क्या वैल्यू रखी जाए कि ये इक्वेशन जीरो हो जाए, यानी ये जीरो के बराबर हो जाए। तो हम कैसे निकालेंगे, x plus two equal to zero, तो x की वैल्यू माइनस टू आ गई, यानी इसके यहाँ हम माइनस टू रख देंगे तो ये इक्वेशन जीरो हो गई। तो ये जो माइनस टू है यही आपका जीरो कहलाएगा, यानी जीरो ऑफ द Polynomial. इसी तरह अगर हम दूसरा एग्जाम्पल ले लें, x square minus three x minus four equals to zero, और इसको सॉल्व करें तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर और फोर यानी होगा फोर वन, ठीक है, minus four x plus x, sorry यहाँ माइनस होगा ना, minus four equal to zero. इसको क्या लिख सकते हैं, इसको कॉमन लिए x माइनस फोर हो गया हमारे पास plus x minus four equals to zero, यानी x प्लस वन और x minus four equals to zero. तो या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा। दो चीजों का मल्टीपल अगर जीरो आ रहा है, इसका मतलब दोनों में से एक कोई जीरो होगा, जिसकी वजह से ये पूरा दोनों का मल्टीप्लीकेशन जीरो हो जा रहा है। तो या तो x plus one equals to zero होगा, अगर ऐसा होगा तो x की वैल्यू हमारे सामने माइनस वन आ जाएगी, या x माइनस फोर जीरो होगा, जिससे क्या हो जाएगा, x की वैल्यू हमारे सामने फोर आ जाएगी। तो यही दोनों हम कहेंगे Zeroes of polynomial. तो ये आपका क्वाड्रेटिक Polynomial है और उसका जीरो दो आया, ठीक है, दो वैल्यूज आई माइनस वन और फोर, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं geometrical meaning of the zeroes of a Polynomial, यानी ग्राफ के जरिए इस जीरो को हमें पता लगाना कि ग्राफ से देखकर हम कैसे पता करेंगे कि इसके जीरो कौन से हैं और कितने जीरोज हैं। पहले बात कर लेते हैं लीनियर वाले, ठीक है, लीनियर Polynomial की हम बात कर लेते हैं। तो पहली चीज आपको ये जानने की जरूरत है कि एक स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है, इसका ग्राफ जो होगा वो एक स्ट्रेट लाइन होगा। ये सब आप क्लास नाइन में पढ़े हो। एग्जाम्पल के तौर पर हम कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, y is equal to two x plus three कोई ग्राफ है जो कि पास कर रहा है कहां से, minus two comma minus one and two comma seven से पास कर रहा है। तो हम ग्राफ देखते हैं, ये रहा आपके सामने ग्राफ, ठीक है। तो ये एक जगह टू कॉमा सेवन यानी x पे टू बढ़ेंगे और ऊपर हम सेवन बढ़ेंगे, इसको मैं लिख देता हूं यहां पर। तो टू कॉमा सेवन कहाँ आएगा, x पे टू बढ़िए, y पे सेवन बढ़िए, ये यहाँ आएगा, एक पॉइंट तो यहाँ आ गया। दूसरा क्या है, minus two comma minus one, यानी x पे माइनस टू बढ़ो, y पे माइनस वन, यहाँ इन दोनों लाइन को मिला देंगे तो वो स्ट्रेट लाइन हमको आ जाएगी। तो इसको मिला देते हैं हम, ठीक है, तो ये जो लाइन आई हमारे सामने, इसकी इक्वेशन क्या है, y is equal to two x plus three. तो जहां पर भी ये x एक्सिस को कट करेगा, जैसे यहां कट कर रहा ना, ये x एक्सिस जा रही है पूरी, तो इस x एक्सिस को जहां पर भी ये लाइन कट करेगी, इस ग्राफ वाली लाइन को, वही हमारा कहलाएगा जीरो, यानी ये जीरोस है। अब यहां एक जगह कट कर रही है तो एक जीरो होगा, उसकी वैल्यू क्या होगी, यहां ग्राफ से हम देखकर निकाल सकते हैं। जब ग्राफ से देखेंगे तो ये वैल्यू आपको निकल कर आएगी, यहाँ x की जो वैल्यू है, x की वैल्यू माइनस थ्री बाई टू। और हम वैसे भी अगर सॉल्व करें इसको, अगर हम जैसे टू एक्स प्लस थ्री को हम जीरो करें तो x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री बाई टू। तो वैसे सॉल्व करने में भी आ रहा है, ग्राफ से भी हम देख रहे हैं, यानी x की वैल्यू माइनस थ्री बाई टू और y जीरो ही होगा, क्योंकि x एक्सिस पे जितनी वैल्यू होगी y की जीरो होगी, y एक्सिस पे तो कुछ चला ही नहीं ना ऊपर की तरफ। ठीक है, तो दो चीज यहां से आपको ध्यान में रखनी है, एक तो ये कि लीनियर Polynomial एक स्ट्रेट लाइन होगी, और दूसरा उसका वन ही जीरो होगा, एक ही जीरोस आएंगे इसके अंदर, यानी x की सिर्फ एक ही वैल्यू होगी जिस पर ये इक्वेशन जीरो हो जाएगी। तो linear polynomial has exactly one zero, और वो कहां होगा, point where graph intersect x axis, यानी जहां पर ये जो ग्राफ है, जो लाइन हमारी जा रही है, जहां पर भी एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगी या काटेगी, वही हमारा जीरो होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्वाड्रेटिक Polynomial की बात हो रही है यहां पर, तो क्वाड्रेटिक Polynomial का ग्राफ किस तरह से होता है, इक्वेशन किस तरह से होती है, a x square plus b x plus c, और इसका ग्राफ पैराबोला होता है। ठीक है, पैराबोलिक ग्राफ इसका होता है, यानी ऐसे करके ऊपर की तरफ होगा या ऐसे होगा, थोड़ा कटोरा शेप का टाइप का होता है। ठीक है, इस पे आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं बता दूं, इसका जो ग्राफ है आपकी बुक में दिया हुआ है पूरा प्लॉट करके, वो ग्राफ आपको बिल्कुल नहीं सीखना है। वहां नीचे मेंशन है कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये नहीं है, बस नॉलेज पर्पस के लिए दिया है, यानी इसका ग्राफ बनाना आपको नहीं सीखना है, इससे जो सीखना है वो मैं अभी आपको बता दूंगा। ठीक है, इससे ग्राफ रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला है कि आपको इक्वेशन दे दे और ग्राफ बनाइए, तो बुक पे देख कर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा कि अरे कैसे इस ग्राफ को बनाएं, तो टेंशन नहीं लेना है। तो हम देखते हैं ग्राफ क्या है, इसमें अलग-अलग केस हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल कोई ग्राफ बना आ, कुछ इस तरह से, ठीक है। अब ये किधर भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि एकदम ऐसे ही यहीं ग्राफ बने, हो सकता है इस तरफ बन जाए ऐसे ग्राफ, ठीक है, या हो सकता है ऐसे इस तरफ बन जाए। मैंने बस एक टाइप ही बता दिया। अब कैसा भी ग्राफ बने, देखिए ये एक्स एक्सिस को कहाँ काट रहा है, एक तो यहाँ कट कर रहा है अगर ये ब्लू वाले ग्राफ को देखें, और एक यहाँ, यानी दो जगह कट करेगा। रेड वाले को देखें, एक यहाँ कट कर रहा है, दूसरा यहाँ कट कर रहा है। और हमने क्या पढ़ा था कि जहां पर भी जितनी बार भी एक्स एक्सिस को कट करेगा वो जीरो होंगे, यानी एक जीरो, अगर रेड वाले ग्राफ की बात करें, तो एक जीरो यहां मिलेगा, ठीक है, और दूसरा जीरो आपको यहां मिलेगा, तो यानी टू जीरोस, यानी एक्स की दो वैल्यू आएंगी जिन पर ये इक्वेशन इक्वल्स टू जीरो हो जाएगी। अब ये ग्राफ ऐसे बना है, पैराबोला हमने कहा था कि ऐसे भी ऐसे भी बन सकता है, ऐसे भी बन सकता है, तो मान लेते हैं हम ऐसे बन गया, तो यहां पर भी देख रहे हैं कि दो जगह कट कर रहा है, तो यहां क्या होंगे, टू जीरोस बनेंगे, ठीक है, दो वैल्यूज आएंगी, दो जीरोस होंगे। अगला केस देखते हैं। अब इस केस में क्या हुआ, ग्राफ वही वाला उसी तरह बना है, लेकिन ऐसे करके बना है, ठीक है। अब कि यहां छूते हुए, यहां टच करते हुए गया, तो भैया एक ही जगह तो कट करेगा, एक ही जगह उसने टच किया किसी एक पॉइंट पर, तो यहां आ गया वन जीरो। इसी तरीके से ये उल्टा भी बन सकता है, फॉर एग्जाम्पल ऐसे बन गया, ठीक है, यहां पर ये टच कर रहा है, ठीक है, थोड़ा सा ग्राफ नीचे हो गया, ये टच कर रहा है, यहां भी आप देखोगे कि वन जीरो है, एक ही वैल्यू आ रही है। तीसरा केस क्या हो सकता है कि ग्राफ ऐसे बन जाए, ठीक है, ऊपर से कुछ, यहां देख रहे हैं कहीं टच नहीं कर रहा, कहीं पर भी एक्स एक्सिस को कट नहीं कर रहा है, ठीक है, आप देख सकते हैं, तो नो जीरो, कोई भी जीरो यहां नहीं आएगा, कोई भी वैल्यू एक्स की नहीं होगी जिससे इक्वेशन जीरो हो जाए। या ऐसे उल्टा वाला ग्राफ बन जाए, ठीक है, यहां पर भी नो जीरो। तो अब आपको इसमें क्या समझना है, आपने ये चीज समझ गई मैं जो बता रहा था। अब इस ग्राफ को आपको याद नहीं रखना कितने टाइप का होता है, कैसे कैसे होता है, बस आपको ये याद रखना है जितनी जगह कट करेगा उतना जीरो होगा। और इससे आपको एक चीज ये समझ में आई कि अगर क्वाड्रेटिक Polynomial हमको दिया है, यानी जिसकी डिग्री टू है, तो हो सकता है उसके टू जीरोस आ जाएं जैसे यहां हुआ था, या हो सकता है एक ही जीरो आ जाए, एक ही वो वैल्यू हो जिससे वो इक्वेशन जीरो हो, या नो जीरो यानी कोई भी ऐसी एक्स की वैल्यू ना मिले जिससे इक्वेशन जीरो हो पाए। बस आपको इतना याद रखना है कि क्वाड्रेटिक में ज्यादा से ज्यादा दो जीरो हो सकते हैं और कम में क्या एक भी हो सकते हैं, हो सकता है कोई भी जीरो ना हो। तो यही चीज स्टेटमेंट के फॉर्म में मैं लिख के समझा देता हूं, आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए।
तो क्वाड्रेटिक Polynomial कैन हैव क्या हो सकते हैं, आइदर टू डिस्टिंक्ट जीरो, यानी दो अलग अलग जीरो, दो अलग अलग एक्स की वैल्यू, जैसा कि हम ग्राफ में देख चुके हैं, और टू इक्वल जीरो, यानी दो जीरो तो हैं लेकिन दोनों वही हैं, सेम है, इक्वल हैं। तो हम क्या कहेंगे, फॉर एग्जाम्पल अगर एक्स की वैल्यू टू आई और दोबारा भी एक्स वैल्यू टू आई तो आप कहोगे एक ही तो जीरो है ना, वैल्यू तो टू तो टू ही है, तो दो इक्वल जीरो आ जाएंगे, तो मतलब एक ही जीरो है उसका। और नो जीरो या यानी कोई भी वैल्यू नहीं है, ये हमने ग्राफ में देख लिया। तो इससे हम क्या कह सकते हैं, polynomial of degree two has at most two zeros. तो अगर डिग्री टू है उस Polynomial की तो ज्यादा से ज्यादा दो जीरोस हो सकते हैं। ठीक है, बस यही चीज आपको यहां याद रखनी है कि ज्यादा से ज्यादा दो जीरो हो सकते हैं। इसी तरह क्यूबिक Polynomial देख सकते हैं, इसका भी ग्राफ आपके ncert बुक में दिया हुआ है, वो ग्राफ आपको याद नहीं करना, कैसे बनाना है उसका एग्जाम्पल बिल्कुल नहीं याद करना, वो सब एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। अभी हम एक एग्जाम्पल का क्वेश्चन लगाएंगे तो आपको पता चलेगा इससे आपको कितना कम पूछा जाएगा। ठीक है, तो क्यूबिक Polynomial का ग्राफ कैसे हो सकता है, पहला केस लेते हैं कि ये कुछ ऐसे ग्राफ बनता है। ठीक है, इसको आपको सीखना नहीं, नहीं बताता कि ये ग्राफ कैसे बनता है, ये ये ऐसे कर्व क्यों आता है। तो यहाँ देख रहे हैं एक ही जगह पर कट कर रहा है। ठीक है, ये ऐसे भी हो सकता है, यहाँ कट कर रहा है, या ये हो सकता है ऐसे हो जाए। ठीक है, कैसे भी हो सकता है, लेकिन एक जगह कट कर रहा है पहला केस में, यानी वन जीरो। या ऐसा हो सकता है कि ग्राफ इसका कुछ इस तरह से चले, ऐसे करते हुए ऐसे जाए, तो यानी एक यहां कट करे और एक यहां। ठीक है, तो इसमें टू जीरोस हो गए। ठीक है, अब ये कैसे भी हो सकता है, मान लिया ऐसे पूरा नीचे चला जाए, यहां से ऐसे, ठीक है, ऐसे नहीं, तो कैसे भी हो सकता है, यानी दो जीरो भी हो सकता है। और हो सकता है ये ग्राफ ऐसे करके चले कुछ, ठीक है, यहां से होते हुए ऐसे चला जाए, तो एक जगह यहां कट किया है एक्स एक्सिस को, फिर दूसरा यहां पर एक्स एक्सिस को कट किया, तीसरा यहां पर, तो एक दो और तीन, तो कितने हो गए, थ्री जीरोस। ठीक है, तो क्यूबिक Polynomial हमको क्या पता चला कि या तो एक जीरो हो सकता है, या दो हो सकता है, या तीन हो सकता है। वही चीज लिख सकते हैं हम, एट मोस्ट यानी ज्यादा से ज्यादा तीन जीरोस, तीन जीरोस हो सकते हैं ज्यादा से ज्यादा।
तो भैया एक बात हम जनरली क्या कह सकते हैं, हमने वन डिग्री वाले में देखा, लीनियर वाले में एक डिग्री होती है तो एक जीरो आता है, दो डिग्री वाले में ज्यादा से ज्यादा दो हो सकते हैं, क्यूबिक वाले में यानी तीन डिग्री वाले में ज्यादा से ज्यादा तीन जीरो हो सकते हैं। तो यानी कोई Polynomial होगा जिसकी जो डिग्री है अगर वो n है, ठीक है, n degree का Polynomial है, तो उसमें हम कह सकते हैं एटमोस्ट n zeros, यानी ज्यादा से ज्यादा n zeros होंगे, ठीक है। तो ये चीज यहां आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। तो आप यहां पूछा है लुक एट द ग्राफ, हमको देखना है each graph of y is equal to p x where p x polynomial, each of graph find the number of zeroes, पता करना है कितना जीरोस। और हम जानते हैं नंबर ऑफ जीरोस कैसे निकालेंगे, जितनी जगह पर एक्स एक्सिस को कट करेगा वो ग्राफ उतने जीरोस आएंगे। तो पहले वाले में देखिए भैया, एक जगह यहां कट कर रहा है और कहीं तो नहीं कट कर रहा, तो इसके वन जीरो आएंगे, ठीक है। दूसरा वाला ग्राफ देखिए, अब आप ग्राफ देख के भी बता लोगे कौन सा है। पहला वाला कौन सा ग्राफ है, क्यूबिक का था, जबकि आपको याद नहीं रखना कि ये क्यूबिक का ग्राफ है कैसे बनता है, लेकिन आप इतना समझ गए हो कि आप ग्राफ पहचान लोगे। दूसरा वाला कौन सा था, क्वाड्रेटिक का है ये, और ये डाउनवर्ड फेस कर रहा है, ठीक है, उल्टा वाला जो हमने देखा था। ये कहाँ कट कर रहा है, एक तो यहां कट कर रहा है, दूसरा यहां कट कर रहा है, तो भैया कितना आएगा, इसका दो जीरोज आएंगे। इस वाले ग्राफ में देखिए, एक यहां कट किया, दूसरा यहां और तीसरा यहां, तो इसके तीन आएंगे। चौथा वाला देखिए, एक्स एक्सिस को यहां कट कर रहा है, ठीक है, आपको ये ना कहना कि वाई पे भी कट कर रहा है, सिर्फ एक्स एक्सिस देखना है हमको, एक्स एक्सिस पे एक जगह कट कर रहा है बस, तो एक हो गया ये। इस वाले ग्राफ को देखिए, ये यहीं पर बस टच कर रहा है, तो ये भी एक हो गया। इस ग्राफ को देखिए, एक यहां, एक यहां, एक यहां, एक यहां, कुल मिला के चार, फोर जगह कट कर रहा है तो फोर जीरोस हो गए, ठीक है, एग्जाम्पल हो गया। आज की इस वीडियो में एक्सरसाइज 2.2 के कॉन्सेप्ट हम देखेंगे। Okay, relationship between zeros and coefficient of polynomials. तो कोफिशिएंट के बारे में भी पहले लेक्चर में मैंने बता दिया था क्या होता है, जीरोस के बारे में बता दिया था। अब इसके बीच में रिश्ता क्या है वो हम देखेंगे। तो लीनियर वाला तो आप पढ़ चुके हो क्लास नाइन्थ में, एक बार देख लेते हैं। लीनियर Polynomials के बारे में अगर हम देखें तो कैसे लिख सकते हैं, ए एक्स प्लस बी इस तरह से लिख सकते हैं। अब x की क्या वैल्यू रखें कि ये a x plus b equals to zero हो जाए, तो हम इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। कैसे करेंगे, a x is equal to, ये b इधर चला जाएगा माइनस बी, यानी x की value minus b by a होगी, ठीक है। ये आप पढ़ चुके थे कि जीरो निकालना हो, x की वैल्यू निकालना हो जिस पे इक्वेशन जीरो हो, वो क्या होती थी, माइनस बी बाई ए। तो यही हमारा क्या होता था, जीरो होता था, जीरो ऑफ Polynomial.
तो चलिए हम क्वाड्रेटिक के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, quadratic polynomial, quadratic polynomials example से मैं समझाऊंगा, फिर हम फॉर्मूला अपने आप बना लेंगे। फॉर एग्जाम्पल कोई हमारे पास क्वाड्रेटिक Polynomial है three x square plus five x minus two. अब इसका जीरो निकालना है, x की वो वैल्यू निकालना है जिसपे ये इक्वेशन जीरो हो जाए। ठीक है, ये जीरो हो जाए तो कैसे निकालेंगे, ये आप पढ़ चुके हो कैसे ये मिडिल वाले टर्म को स्प्लिट किया जाता है। तो इस मिडिल वाले टर्म को हम ब्रेक डाउन कर लेंगे। इस तरह से हमको ब्रेक डाउन करना है कि ये देखिए ए वाला और सी को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, यानी उन दो टर्म का मल्टीप्लिकेशन हमारा सिक्स आना चाहिए, और जब दोनों को ऐड करेंगे तो फाइव आना चाहिए। तो क्या हो सकता है, आप देखेंगे तो बहुत आसान है, आप ये कर चुके हो। क्या होगा, सिक्स एक्स माइनस एक्स कर लेंगे तो इसको क्या, सिक्स एक्स माइनस एक्स क्या होता है, फाइव एक्स होता है, और सिक्स मल्टीप्लाई बाय वन सिक्स होता है, तो हमें सिक्स चाहिए था। ठीक है, ये जानते हो, बस मैं बता रहा हूं। अब यहां से हम थ्री एक्स को कॉमन ले लेंगे, तो एक्स प्लस टू आ जाएगा यहां, और फिर ये माइनस कॉमन आ जाएगा, एक्स प्लस टू यहां हो जाएगा equals to zero. Three x minus one हो जाएगा और x plus two equals to zero. ठीक है, तो या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा, तभी दोनों का मल्टीप्लिकेशन जीरो होगा। तो यानी थ्री एक्स माइनस वन या तो जीरो होगा, उस हिसाब से x की वैल्यू क्या आएगी, वन इधर चला जाएगा, माइनस वन जाएगा तो वन बन जाएगा, वन बाई थ्री हो जाएगा। या फिर x प्लस टू की वैल्यू जीरो होगी तो यहां से x की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी। तो हम जीरोस की बात करें, जीरोस ऑफ यानी इस Polynomial का जीरो क्या होगा, x की क्या वैल्यू होगी, या तो वन बाई थ्री होगी और x is equal to minus two, यही हो सकती है। अब इसमें एक काम हमको करना है, काम ये करना है, इन दोनों जीरोस को हम जोड़ लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। ठीक है, उसमें क्या है, one by three plus minus two, क्योंकि x ये माइनस टू है ना, तो माइनस टू को ऐड करना है हमको वन बाई थ्री से। तो इसको कर लेंगे, कुछ है नहीं, वैल्यू आएगी माइनस फाइव बाई थ्री। ठीक है, अब इक्वेशन में देखिए फाइव कहां दिख रहा है, यहां दिख रहा है ना आपको, और थ्री कहां दिख रहा है, यहां दिख रहा है। तो ये कैसी इक्वेशन है, a x square plus b x plus c वाला है ना। तो यहां से b की वैल्यू फाइव, यानी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, b लिख सकते हैं, माइनस साइन पीछे लगा है तो माइनस भी लगा देते हैं, और थ्री को क्या लिख सकते हैं, a। ठीक है, ये हो गई एक चीज। अच्छा, दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये तो हमारा सम हो गया, ठीक है, एडिशन वाला हो गया। अब प्रोडक्ट कर लेते हैं, ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, one by three multiply by minus two, sign के साथ आएगा, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, ऐसा ना हो कि टू आपने सीधे उतार लिया, क्योंकि जो हमारा जीरो आया है, जो एक्स की वैल्यू आई वो माइनस टू आई है, तो साइन के साथ हर जगह आएगा। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस टू बाई थ्री। अब ये माइनस टू और थ्री आपको कहीं दिख रहा है, आप देखोगे यहाँ सी की वैल्यू क्या है, यहाँ माइनस टू है, माइनस साइन लगा हुआ है, तो माइनस टू की जगह हम सी लिख देंगे और ए की जगह हम, यानी थ्री की जगह हम ए लिख देंगे। तो ये रिलेशन आपका बन गया, ठीक है। इस एग्जाम्पल से आप समझ गए कि हाँ, अगर हम दोनों जीरोस को ऐड करेंगे तो उसकी वैल्यू माइनस बी बाई ए आएगी, ये वाली, और अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो सी बाई ए आएगा, ठीक है। तो हम एक चीज लिख लेते हैं इसी को, यही फॉर्मूला हम यूज करेंगे, सम ऑफ जीरोस क्या होगा। अब यहां हम जीरोस को कुछ नाम दे देते हैं, अल्फा और बीटा, ठीक है। जो x की वैल्यू दो ठो निकल कर आई थी हमारे सामने, एक को हमने अल्फा कह दिया, एक को बीटा। इसको क्या हमने निकाला था, माइनस बी बाई ए आया था, और ये b क्या था, ये देख सकते हैं b क्या है, कोफिशिएंट ऑफ x, x के पहले आने वाला, और a क्या था, एक्स स्क्वायर के पहले आने वाला। लिख देते हैं, यानी माइनस साइन बाहर रहेगा, अंदर क्या होगा, coefficient of x upon coefficient of x square, ठीक है। इसका नाम क्या है, हमने बताया अभी, अल्फा है, इसको अल्फा कहते हैं, और इस सिंबल को हम बीटा कहते हैं। ये थोड़ा ए जैसा होता है, थोड़ा सा बाहर निकला होगा, और बीटा में बी जैसा होगा, थोड़ा सा नीचे निकला होगा ये, जिसे अल्फा और बीटा कहते हैं। दूसरा चीज हमने क्या पढ़ा था, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, यानी alpha into beta. Alpha beta क्या होगा, क्या हमने देखा था, सी बाई ए, ठीक है, ये देख सकते हैं सी बाई ए था हमारा प्रोडक्ट, यानी इसे हम लिख सकते हैं सी क्या था, कांस्टेंट टर्म, जिसके साथ एक्स वगैरह कुछ लगा ना हो, अपॉन वही कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो ये वो फॉर्मूला है जो उस एक्सरसाइज में हमको यूज करना है। आप समझ गए कि कहां से आया है ये। जब इसे यूज करते रहेंगे तो ये अपने आप याद हो जाएगा। खास तौर से इसको बैठ के याद करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे ये तैयार हो जाएगा।
तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स हम लगा लेते हैं ताकि प्रैक्टिस हो जाए। Find the zeroes of the quadratic polynomial, ये एक्स स्क्वायर है, ठीक है, x square plus seven x plus ten and verify the relation. पहले जीरो निकालना है इस इक्वेशन का, उसके बाद वो रिलेशन जो हमने पढ़ा है यानी जीरो और उसके कोफिशिएंट के बीच में, उसको वेरीफाई करना है कि हाँ ये रिलेशन सही है। तो क्या हमारे पास इक्वेशन है, यही x square plus seven x plus ten. इसको सॉल्व कर लेंगे, आप नीचे लिखिएगा, ठीक है, मैं एक जगह चाहता हूं कि एक ही पेज में आ जाए ताकि सही रहे। तो एक्स स्क्वायर प्लस इसको हम लिख सकते हैं five x plus two x, ठीक है, फाइव टू ऐड करेंगे सेवन एक्स आता है, प्लस टेन हो गया। अब यहां से क्या होगा, x हम कॉमन ले लेंगे तो x प्लस फाइव आ जाएगा यहाँ, यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे इस जगह से, ठीक है, तो यहाँ x प्लस फाइव आ जाएगा। तो यानी हमारे सामने क्या रिलेशन निकल कर आ गया, x plus two into x plus five, ये जीरो होना चाहिए। तो या तो ये वाली जीरो होगी या तो ये वाली, इससे हमें x की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। x या तो माइनस टू होगी और x is equal to minus five. तो लिख देंगे therefore zeroes of x square plus seven x plus ten are minus two and minus five. अब ये जीरोस हमको निकल कर आ गया, इस तरह से स्टेटमेंट आप लिख देंगे, ठीक है, हो गया काम। अब वेरीफाई करना है वही वाला रिलेशन, तो हम लिख देंगे सम ऑफ जीरोस, सम क्या होगा इसका, आप चाहे तो अल्फा बीटा भी लिख सकते हैं, इसको यहाँ ब्रैकेट में लिख दें कि alpha is equal to minus two and beta is equal to minus one minus five, चाहे ना लिखें, कोई ऐसा जरूरी नहीं है। तो पहला रूट क्या है, माइनस टू, दोनों को ऐड करना है, दूसरा रूट माइनस फाइव है, इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवन, ठीक है। अगर नीचे वन लगा देंगे तो कुछ नहीं खराब होगा, इसको ब्रैकेट में ऐसे बंद कर लेंगे तो भी कुछ नहीं होगा। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, आप देखिए ये सेवन क्या है, यही तो बी है, यानी कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो हम लिख देंगे माइनस बाहर कोफिशिएंट ऑफ, ये शॉर्ट फॉर्म मैंने लिखा है, आप पूरा लिखिएगा, coefficient of x upon one क्या है, देखिए इसके पीछे कुछ नहीं होता तो वन ही होगा ना यहाँ, coefficient of x square, prove हो गया हमारा। प्रोडक्ट की बात कर लेते हैं, प्रोडक्ट ऑफ Zeroes क्या होगा, minus two multiply by minus five, five two ज़ा टेन होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो इसका टेन आंसर आ जाएगा। यहाँ नीचे वन लगा देंगे तो कुछ नहीं होगा। देखिए टेन यहाँ पर था हमारा और वन यहाँ पर था, ये क्या था हमारा सी था और ये ए था, तो सी बाई ए, यानी ये क्या होगा, कांस्टेंट टर्म हो गया upon coefficient of x square. तो हो गया, बस प्रूव हो गया, बस इतना लिख देंगे, हो गया काम। अगर एग्जाम में आया क्वेश्चन ये, तो इस तरह से आपको प्रेजेंट करके दिखा देना है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, इसमें जीरो निकालना है Polynomial का, ये x square minus three and verify the relation between zeros and coefficient, वही वाला काम जो पहले हमने किया था। तो ये हमारे सामने एक्स स्क्वायर माइनस थ्री है, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं x square minus root three का स्क्वायर? तो ये कुछ a square minus b square वाला नहीं लग रहा है। तो a square minus b square का फॉर्मूला क्या होता है, अगर हम यहां देखें a square minus b square तो आपका होता है a plus b a minus b, कोई भी आगे पीछे ले सकते हो, ठीक है। यानी ए माइनस बी इधर लिख दो चाहे, या पहले या ए प्लस बी बाद में लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो वही हम कर देंगे x माइनस रूट थ्री, ठीक है, माइनस वाला चलिए पहले हमने ले लिया, x प्लस रूट थ्री इस तरह लिख देंगे। यहां से x की वैल्यू आपकी क्या निकल कर आएगी, रूट थ्री और x is equal to minus root three. यहां से आपका पॉजिटिव वाला रूट थ्री निकलेगा और यहां से इस वाले से आपका रूट माइनस रूट थ्री निकलेगा। तो आपके जीरोस क्या हो गए, जीरो ऑफ Polynomial आप यही लिख दोगे x minus three, x square minus three क्या होगा, is are root three and minus root three. Okay, अब वेरीफाई करना है, बहुत आसान है, सम देख लो, यानी root three plus minus root three, इसको जोड़ेंगे तो क्या आएगा, दोनों वैल्यू सेम है, प्लस माइनस की वजह से ये जीरो हो जाएगा, ठीक है जी। अच्छा एक और चीज यहां आपको दिखानी थी, जैसे ये लिखा था एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, x square plus zero x minus three. यहां b की वैल्यू जीरो है, इसीलिए x वाला टर्म नहीं दिख रहा है, एक्स स्क्वायर दिख रहा है और कांस्टेंट वाला टर्म दिख रहा है। यहां पर आपका a था, ठीक है, ये आपका c था, तो इसको जीरो बाय वन लिख देंगे तो कुछ गलत हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। और जीरो क्या है हमारा, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, ये देख रहे हैं जीरो है, तभी एक्स का टर्म गायब हो गया, तो वही लिख देंगे, निगेटिव लगा दो। अब जीरो में प्लस माइनस से कुछ भी मल्टीप्लाई कर दो, जीरो तो जीरो ही रहेगा, कोई फर्क नहीं आएगा।
Coefficient of x upon coefficient of x square. Product की बात करते हैं हम यहां पर, ठीक है, प्रोडक्ट है देख लेंगे, root three multiply by minus root three, तो root three root three three बन जाएगा, प्लस माइनस माइनस साइन यानी माइनस थ्री। अच्छा नीचे वन लगा दे कुछ हो जाएगा, कुछ नहीं होगा जी। माइनस थ्री क्या है, सी की वैल्यू है यानी कांस्टेंट वाला टर्म, तो वही लिख देंगे, कांस्टेंट टर्म है हमारा ये, अपॉन वन क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो ये भी काम हमारा हो गया। अब ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, इसमें आपको रूट्स दिया हुआ है, ठीक है, उनका सम दिया है और प्रोडक्ट की वैल्यू दी हुई है। आपको क्वाड्रेटिक Polynomial निकालना है, वो कौन सा क्वाड्रेटिक Polynomial वो होगा। तो हम लेट कर लेते हैं, let the quadratic polynomial be, वो क्वाड्रेटिक Polynomial क्या हो सकता है, a square a x square plus b x plus c and its zeroes are alpha and beta. इसके जीरोस क्या हो गया, अल्फा बीटा। तो हमको अल्फा प्लस बीटा दिया है, वो क्या माइनस थ्री और अल्फा इंटू बीटा मल्टीप्लीकेशन दिया हुआ है टू इसका, तो वही लगा देंगे हम, alpha plus beta equals to minus three दिया हुआ है, और ये क्या होता है माइनस बी बाई ए होता है। और दूसरा रिलेशन हमको अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है, वो क्या दिया है टू दिया हुआ है, जो कि सी बाई ए होता है। अब इस माइनस थ्री के नीचे वन लगा देंगे कुछ नहीं होगा, टू के नीचे वन लगा देंगे तो भी कुछ नहीं होगा। तो यहां से आप देखिए इसको कंपेयर करेंगे तो b की वैल्यू क्या आपको निकल कर आएगी, a की वैल्यू पहले देख लेते हैं। A देखिए क्या है, यहां देखिए, इधर भी देख सकते हैं, यहां भी देख सकते हैं, तो a की वैल्यू निकल कर आ जाएगी वन और b की वैल्यू थ्री आ जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, b की थ्री आ जाएगी और c की आपकी टू आ जाएगी। ये तो एक चीज पॉसिबल हुआ, यहां ये जरूरी नहीं कि यही वैल्यू आएगी, बल्कि सिर्फ एक वैल्यू है, यानी एक रूप है जिसके अंदर ही आ सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूं क्या, ऐसा भी हो सकता था कि इस b की वैल्यू सिक्स रही हो, ठीक है, और a की वैल्यू टू रही हो। उस केस में जब हम माइनस बी बाई ए करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स बाई टू, जो कि हम कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा।
या हो सकता है b की वैल्यू आपकी नाइन रही हो और a की वैल्यू थ्री रही हो, ठीक है, यानी b इक्वल टू नाइन रहा हो और a इक्वल्स टू थ्री रहा हो, तो माइनस बी लगाएंगे तो क्या आएगा, माइनस नाइन बाई थ्री, इसको जो हमने काटा तो माइनस थ्री। तो हम ये वाला पहले सॉल्व कर लेते हैं, इससे हम इक्वेशन बना लेते हैं। वही इक्वेशन ये जो हमारी थी a x square plus b x plus c, a की वैल्यू रखेंगे तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बी की वैल्यू थ्री रखनी है थ्री एक्स हो जाएगा, सी की वैल्यू टू रख देंगे। लेकिन जरूरी नहीं है कि सिर्फ यही इक्वेशन बन सकती है, दूसरी भी बन सकती है। फॉर एग्जाम्पल इसको मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी two x square plus six x plus four, तो भी देखो इसके रूट्स क्या निकलेंगे। अब इस इक्वेशन के मैं अल्फा प्लस बीटा निकाल रहा हूं, क्या होता है माइनस बी यानी six by two minus three, और मल्टीप्लाई कर रहा हूं अल्फा इंटू बीटा क्या था सी, सी क्या है फोर बाई ए यानी टू, यहां से टू निकल कर आ गया। तो देखिए यहां भी माइनस थ्री और टू था और यहां भी निकल कर आ गया इस इक्वेशन का। इसी तरीके से अगर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया पूरी इक्वेशन को ऊपर वाली, तो three x square plus three three ज़ा नाइन एक्स और यहाँ थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस सिक्स हो गया। तीसरी ये इक्वेशन मुमकिन हो गई हमारी। इसका भी रूट निकाल लें, अल्फा प्लस बीटा क्या होता है माइनस बी यानी माइनस नाइन बाई ए यानी थ्री, यहां से माइनस थ्री आ गया। अल्फा इंटू बीटा करेंगे क्या होता है सी यानी सिक्स बाई ए यानी थ्री, ये टू। तो यानी एक इक्वेशन हमने निकाली, लेकिन जरूरी नहीं है कि यही आए, ठीक है, लेकिन एग्जाम में आएगा तो सिंपल आप यही वाली लगा देंगे, ठीक है, इस तरह लिख देना है। अभी जब एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे तो ये सारी चीजें और क्लियर हो जाएंगी। तो इसमें मैंने ये चीज एग्जाम्पल देके ये बताया कि जरूरी नहीं हो कि सिर्फ एक ही इक्वेशन का रूट का समेशन और प्रोडक्ट ये आ सकता है, बहुत सारी इक्वेशन का आ सकता है, ठीक है। तो इसके बाद आपका बुक के अंदर वो क्यूबिक Polynomial का दिया हुआ है जो कि आपके कोर्स में नहीं है, नहीं पढ़ना है। आज हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 2.3 से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स। तो स्टार्ट करते हैं Division Algorithm for Polynomials. अब जैसा कि हम पढ़ चुके हैं, फॉर एग्जांपल कोई नंबर हमने ले लिया, जैसे 17 है, इसको 3 से डिवाइड करना है, तो हम कैसे करते थे, 17 ऐसे लिखते थे और 3 बाहर, 3 फाइव ज़ा फिफ्टीन होगा और माइनस करेंगे 2 रिमाइंडर बचेगा। ओके, तो हम इसको किस तरह से लिखते थे, 17 इक्वल्स 3 इंटू फाइव प्लस टू, यानी 17 क्या था, dividend equals divisor into quotient plus remainder, वही a is equal to b q plus r जो पहले चैप्टर में हमने पढ़ा था। तो ये तो नंबर्स के लिए हो गया। अब इसको हम polynomials के लिए भी यही रिलेशन यूज कर सकते हैं कि एक Polynomial किसी दूसरे Polynomial को जब डिवाइड करेगा तो कुछ क्वोशंट आएगा, कुछ रिमाइंडर बचेगा। तो हम मान लेते हैं if p x and g x are two polynomials. तो जैसे ऊपर हमने दो नंबर माने थे 17 और 3, वैसे px और gx दो Polynomial हो गए, क्योंकि Polynomial में वेरिएबल होता है, x y z कुछ भी होता है, तो इसीलिए हमने x लिखा है px, ठीक है। जहां पर with gx not equal to 0, gx 0 नहीं होना चाहिए। तो हम क्या रिलेशन लिख सकते हैं, px equals gx multiply by qx plus rx, ठीक है। जैसे हमने px को मान लिया 17 माना था और gx को 3 माना, ठीक है। तो देखिए यहां पर px है और ये gx है, क्वोशंट जो बचा उसको qx हमने कर दिया, रिमाइंडर rx, ठीक है। तो इस तरह से हम Polynomial के लिए भी लिख सकते हैं, ओके। अब जैसे हमने यहां इस रिलेशन के लिए पढ़ा था कि रिमाइंडर क्या होना चाहिए, वो लेस देन b होना चाहिए। जैसे यहां 2 लेस देन 3, ये b है आपका, वैसे यहां पर भी एक कंडीशन है वेयर जो rx हमारा होगा वो या तो जीरो हो और degree of rx is less than degree of gx, या तो रिमाइंडर जीरो आ जाए, नहीं तो डिग्री इसकी gx से कम होनी चाहिए। जैसे वहां हमने रिमाइंडर r और b से r लेस देन होना चाहिए b से, वैसे यहां पर जो डिग्री होगी रिमाइंडर की वो gx की डिग्री से कम होगी। क्वेश्चन में हम देखेंगे तो ज्यादा ये क्लियर होगा। तो एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, कोई Polynomial है two x square plus three x plus one, उसको डिवाइड करना है x प्लस टू से। तो पी एक्स हमने मान लीजिए यही मान लिया two x square plus three x plus one, और जी एक्स हमारा क्या हो जाएगा x प्लस टू। तो हम कर लेते हैं, ये डिवाइड करना आपने सीखा है, फिर भी हम यहाँ दिखा देते हैं two x square plus three x plus one divided by x plus two. तो अब डिवाइड इसको क्या करते हैं, कैसे करते हैं? सबसे पहली चीज होती है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ डिग्री में अरेंज कर लें अगर ना हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये लगा हुआ है कि यहाँ एक्स स्क्वायर हाईएस्ट पावर है, उसके बाद ये एक्स की पावर वन है, एक्स की पावर जीरो है।
अगर ये फॉर एग्जांपल ऐसे लिखा होता three x plus two x square plus one, तो हम यहाँ पर पुट करने से पहले इसको अरेंज कर लेते, हाईएस्ट वाली पावर को पहले लिखते टू एक्स स्क्वायर, फिर उससे कम वाली थ्री एक्स, फिर वन लिखते, इस तरह से हम लिख लेते, ठीक है। अब हम डिवाइड कैसे करेंगे, इसी तरह इसमें भी करते, ठीक है, जिसको जो डिवाइजर है उसमें भी करते। फॉर एग्जाम्पल अगर टू प्लस एक्स लिखा होता तो हम उसको एक्स प्लस टू लिखते यहाँ पर, जैसा लिखे हैं हम। तो हम इसमें अब करेंगे क्या कि डिवाइजर की बड़ी पावर ले लो, डिवाइजर की बड़ी पावर एक्स है और डिविडेंड की बड़ी पावर, डिविडेंड की बड़ी पावर वाली इक्वेशन क्या है, पार्ट क्या है, टू एक्स स्क्वायर है। अब हमको इस x को टू एक्स स्क्वायर बनाना है, क्या करना पड़ेगा, अगर इसमें हम टू एक्स से मल्टीप्लाई करते तो बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर। ये चीज़ आपको अपने माइंड में करनी है, यानी प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हो जाएगी। अभी चाहे रफ कॉलम में आप कर लें, इसको आपको आंसर शीट में नहीं लिखना, आंसर का पार्ट नहीं है, ये आपको अपने दिमाग के अंदर करना है, जो कि प्रैक्टिस से हो जाएगा। तो हमने इस x को टू एक्स स्क्वायर बनाने के लिए क्या किया, टू एक्स से मल्टीप्लाई किया, यही टू एक्स आपका यहाँ क्वोशंट की तरह आ जाएगा। तो x इंटू टू एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और two into two x plus sign इसका पॉजिटिव है, फोर एक्स हो जाएगा। इसको हम माइनस कर देंगे, साइन यहाँ चेंज हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा और यहाँ माइनस एक्स बच जाएगा, ठीक है, ये वन उतार लेंगे प्लस एक्स। अब देखिए, अब हमको x को माइनस एक्स बनाना है, यहाँ देखिए x है और यहाँ माइनस एक्स है, तो इसको माइनस एक्स बनाना है, क्या करना पड़ेगा, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, यानी इसको हम मल्टीप्लाई बाई माइनस वन कर दें तो हो जाएगा काम, तो वही कर लेते हैं, यहाँ माइनस वन ले आएंगे तो ये माइनस एक्स हो जाएगा और two into minus one minus two हो जाएगा, माइनस करेंगे साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है, तो ये जीरो हो जाएगा और यहाँ थ्री आ जाएगा। बस ये हो गया हमारा डिवाइड, और ऐसे करते हैं डिवाइड। तो px और gx हमने मान लिया था, qx क्या आया है, क्वोशेंट आपका क्या आया है, ये देखिए यही आया है two x minus one, two x minus one, और rx क्या है, थ्री आया है। आप यहां से देख सकते हैं थ्री को हम थ्री एक्स, थ्री को क्या लिख सकते हैं, थ्री एक्स की पावर जीरो, किसी की पावर जीरो होगी तो वन हो जाएगा, यानी इसकी डिग्री क्या है, इसकी डिग्री जीरो है और इसकी डिग्री वन है। तो हो गया, दो कंडीशन हमने पढ़ी थी रिमाइंडर के लिए, या तो जीरो आ जाए, जीरो नहीं है लेकिन डिग्री इसकी डिवाइजर से कम है, यानी जी एक्स की डिग्री से आर एक्स की डिग्री कम है। तो यहां से भी ये चीज प्रूव हो जाती है, जैसे हम लिखें two x square plus three x plus one, इसको हम क्या लिख सकते हैं, यही हमारा पी एक्स है equals to x plus two, यानी ये जी एक्स है हमारा, और क्वोशेंट हमारा क्या है ऊपर टू एक्स माइनस वन, यानी ये क्यू एक्स है, प्लस रिमाइंडर हमारा थ्री आया है, यही हमारा आर एक्स है।
तो यहाँ से हमारा ये प्रूव हो गया कि Polynomial में भी हम Division Algorithm यूज कर सकते हैं और इस तरह से ये काम करेगा। और डिवीजन करना आपने देख लिया कि कैसे हमको डिवाइड करना है। अब एक अच्छा सा क्वेश्चन ले लेते हैं डिवाइड करने के लिए, three x cube plus x square plus two x plus five. तो यही हमारा क्या है, ये हमारा पी एक्स है, ठीक है, three x cube plus x square plus two x plus one, और जी एक्स हमारा क्या है जिससे डिवाइड करना है। अब देखिए ये ऑर्डर में नहीं लगा हुआ है, हमारा डिवाइजर जो है वो ऑर्डर में नहीं लगा है, यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर में लगा है, यानी कम डिग्री वाला पहले है और ज़्यादा डिग्री वाला लास्ट में है। तो ऑर्डर में हम कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर सबसे पहले आएगा क्योंकि इसकी डिग्री सबसे ज़्यादा है, फिर टू एक्स, फिर वन। तो ये हो गया अब ऑर्डर। अब हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, ऐसे अपना कर लेंगे divide, three x cube plus x square plus two x plus one, और इसको किससे करना है, x square plus two x plus one. वही पहला स्टेप, इस एक्स स्क्वायर को हमको थ्री एक्स क्यूब बनाना है, हमें क्या करना पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री एक्स से, तो हो जाएगा हमारा काम। ये चीज आपको माइंड में करना है या रफ साइड में करना है, सिर्फ आपको पहला ही देखना है, हाईएस्ट डिग्री वाला डिवाइजर और डिविडेंड, इसी को कंपेयर करना है। तो यहाँ थ्री एक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हम देख रहे हैं हमारा काम हो जा रहा है, ठीक है, ये आ जाएगा। फिर two x into three x, two three ज़ा सिक्स, और एक्स और एक्स, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, plus one into three x, three x आ जाएगा। माइनस करेंगे इसको, साइन चेंज हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, ये आ जाएगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, और यहां से plus two x minus three x तो माइनस एक्स प्लस वन। अब फिर वही काम, एक्स स्क्वायर को हमको माइनस फाइव एक्स स्क्वायर बनाना है। कैसे बनेगा, एक्स वाला टर्म तो पूरा ही है, इसको माइनस फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, माइनस फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और इसको करेंगे टू फाइव ज़ा टेन और माइनस का साइन है यहाँ पर, तो माइनस टेन एक्स हो जाएगा, plus one into minus five minus five हो जाएगा, ठीक है, माइनस करेंगे इसका साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ प्लस, यहाँ प्लस, यहाँ प्लस, और ये हो जाएगा नाइन एक्स प्लस सिक्स हो जाएगा। अच्छा, एक गलती हो गई थी हमसे स्टार्टिंग में कि ये देखिए यहाँ पर फाइव था और हमने वन ले लिया था, इसलिए आपके एग्जाम्पल से थोड़ा अलग आ रहा होगा आंसर, कोई बात नहीं, वन ले लिया तो वन से भी डिवाइड कर देंगे, या अगर फाइव ले लेंगे तो ये यहाँ फाइव उतर जाएगा, ठीक है, तो ये यहाँ टेन हो जाएगा, ठीक है। हमारे सॉल्विंग में गलती नहीं थी, यहाँ से क्वेश्चन उतारने में गलती हुई थी। ओके, तो मेन कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया कैसे डिवाइड करना है।
अब यहां भी देख सकते हैं रिमाइंडर में हाईएस्ट डिग्री क्या है, x की पावर वन है, वन डिग्री है, यहां पर टू डिग्री है, ठीक है, तो डिग्री कम है रिमाइंडर की। इसी तरह एग्जाम्पल एट है, इसको भी आप कर लोगे, आई थिंक कोई ऐसी प्रॉब्लम होने वाली है नहीं, इसको आप खुद ट्राई कर सकते हो, एग्जाम्पल में भी दिया हुआ है, एग्जाम्पल का ही है, तो इसको खुद आपसे आप ट्राई करोगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आता है आपको जीरोस फाइंड करने का, कुछ जीरो आपको दे देगा और बाकी आपको बताना पड़ेगा। टू डिग्री वाला इक्वेशन यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का आप जीरो निकाल लोगे, हम पहले लेक्चर्स में पढ़ ही चुके हैं किस तरह से निकाला जाता है। लेकिन अगर थ्री डिग्री या फोर डिग्री या उससे ऊपर का आ जाएगा तो आप कैसे करोगे, तब आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। उस कंडीशन में होता ऐसा है कि अगर आपको थ्री डिग्री का क्यूबिक कोई इक्वेशन दिया है तो वो आपको एक जीरो देकर रहेगा, ठीक है, एक जीरो गिवन रहेगा। थ्री डिग्री वाले में मैं पहले लेक्चर में बता चुका हूं कि कितने जीरोस हो सकते हैं, एट मोस्ट थ्री जीरोस हो सकते हैं थ्री डिग्री वाले में। इसी तरह एन डिग्री का हमने पढ़ा था, उसमें एन जीरो हो सकते हैं। तो जितने डिग्री होंगे उतने ही मैक्सिमम जीरोस हो सकते हैं। तो अगर थ्री डिग्री का है तो कम से कम एक आपको देगा, अगर फोर डिग्री का है तो दो कम से कम आपको जीरोस देगा और कहेगा बाकी दो जीरोस आप निकालिए। इसी तरह फाइव डिग्री का होगा तो थ्री जीरोस आपको देकर रहेगा और कहेगा बाकी आप दो निकालिए, ठीक है। इतना आपका हक बनता है कि आपको वो सिर्फ दो ही निकालने को देगा, बाकी आपको सब दिया रहेगा। तो ये कैसे होगा इसको हम थोड़ा सा देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन आपको दे दिया कि x cube minus three x square minus x plus three, ये क्वेश्चन दे दिया और कहा इसका एक जीरो यानी वन जीरो आपका क्या है, वन, एक जीरो की वैल्यू आपको दे दी और कहा बाकी के दो जीरोज निकालो, क्योंकि थ्री डिग्री है, तीन जीरोज ज्यादा से ज्यादा आएंगे, एक जीरो आपको दे दिया जिसकी वैल्यू वन है और बाकी दो निकालना है। तो जीरो का मतलब क्या है कि ऐसी वैल्यू एक्स की जिससे ये इक्वेशन जीरो हो जाए। तो एक जो आपको दिया है वो क्या दिया है कि x is equal to one, ये दिया हुआ है। इसको इक्वेशन के फॉर्म में बना लेते हैं। कैसे बनाएंगे, इस वन को इधर ले जाएंगे, x माइनस वन हो जाएगा, बाकी इधर बचेगा जीरो। अब ये हो गई एक चीज। अब ये जो आपका x माइनस वन आया है ना, ये इसका फैक्टर होगा, ठीक है, फैक्टर होगा। फैक्टर क्या होता है, जैसे ट्वेल्व का फैक्टर की हम बात करें तो वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, सिक्स हो सकता है, ट्वेल्व हो सकता है। यानी ऐसे वो नंबर जो इस नंबर को पूरी तरह डिवाइड कर लें वो उसके फैक्टर होंगे। वन पूरी तरह डिवाइड करेगा, कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। टू भी पूरी तरह से डिवाइड कर लेगा, थ्री, सिक्स, ट्वेल्व, इसके अलावा सेवन, सेवन नहीं कर पाएगा, रिमाइंडर बचेगा। तो यही सारे क्या कहलाएंगे, फैक्टर, जो इस तरह से डिवाइड करे कि रिमाइंडर जीरो आए।
तो Polynomial केस में अगर x minus one को हम कह रहे हैं इसका फैक्टर, यानी अगर इस इक्वेशन को इस x minus one से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो आएगा, पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। ओके, तो ये वैल्यू कहां से आई थी x minus one, वही रूट वाले जो वैल्यू थी उसको इक्वेशन बना दिया हमने x is equal to one से ये कर दिया था। तो अब हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है, इसको हटा देता हूं मैं, x minus one से डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो हम जानते हैं रिमाइंडर जीरो आएगा, पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो डिवाइड करना हम सीख गया कैसे करेंगे। इस x को x cube बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, x स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, कर देते हैं, x क्यूब बन गया और ये माइनस वन और इससे मल्टीप्लाई होगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, साइन यहाँ चेंज हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, यहाँ बचेगा minus two x square, x को उतार लेंगे नीचे। अब इस x को माइनस टू एक्स बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दो, फिर x की कमी है x से मल्टीप्लाई कर दो, अब हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। और माइनस वन और माइनस टू एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस और one into two x, two x ही बचेगा, यहां साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है, ये जीरो हो जाएगा और माइनस एक्स और minus two x minus three x plus three हो जाएगा। अब इस x को माइनस थ्री एक्स बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, और माइनस वन और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस प्लस और वन इंटू थ्री थ्री, ये आ गया रिमाइंडर जीरो जो हमने पढ़ ही लिया था होगा। तो हम इसको Division Algorithm के हिसाब से हम क्या लिख सकते हैं, इस x cube minus three x square minus x plus three को हम क्या लिख सकते हैं, x माइनस वन जो जी एक्स था हमारा into x square minus two x minus three. अब भैया इसको सॉल्व नहीं कर सकते क्या हम, इसको तो बहुत आसान है, हम कर ही चुके हैं क्वाड्रेटिक का कैसे सॉल्व करते हैं। इसको करेंगे तो इसकी वैल्यू मैं डायरेक्ट लिख देता हूं, x प्लस वन आएगा और x माइनस थ्री आएगा। तो इस इक्वेशन को हम क्या लिख सकते हैं, x minus one x plus one x minus three, यानी या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा, तभी जाके ये इक्वेशन हमारी इक्वल टू जीरो होगी, ठीक है, इक्वल टू जीरो यहां भी कह सकते हैं। यानी x की वैल्यू क्या आ गई, या तो वन होगी इसके हिसाब से, इसके हिसाब से, या माइनस वन होगी और इसके हिसाब से, या थ्री होगी। तो यही तो भैया हमारे क्या हैं, जीरोस हैं, वन माइनस वन और थ्री। तो वन आपको दिया था, बाकी दो आपने क्या निकाला, माइनस वन और थ्री, बाकी जीरोस आपने निकाल ली। तो इस तरह से जीरोस हम निकालेंगे। एक क्वेश्चन करते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम्पल का है, जिससे चीजें और क्लियर हो जाएंगी।
तो आपको इक्वेशन ये दी हुई है, फोर डिग्री का इक्वेशन है, और आप यहाँ स्टेटमेंट इस तरह से लिख देंगे, since two zeroes are root two and minus root two, तो हम ऐसे लिख देंगे x माइनस रूट टू और x प्लस रूट टू, वही इक्वेशन हमारा जैसे हमने बनाया था पहले क्वेश्चन में, इसको हम क्या कह सकते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस टू। अब इससे, क्योंकि ये फैक्टर होगा इस इक्वेशन का, इससे हम डिवाइड करेंगे इस इक्वेशन को। तो चलिए करते हैं, कैसे करेंगे। एक्स स्क्वायर को हमें टू एक्स की पावर फोर करना है, यानी यहाँ टू की कमी है, टू लगा देते हैं। एक्स स्क्वायर है, एक्स की पावर फोर करने के लिए एक्स स्क्वायर की कमी है, लगा देते हैं, टू एक्स की पावर फोर हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू और into two x, two two ज़ा फोर और माइनस के साइन के साथ फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन यहीं पर आकर तो गलती होती है, जो डिग्री होगी, इसीलिए इस क्वेश्चन को कराने का मकसद था, जो डिग्री होगी उसी के नीचे उसका डिग्री वाला लिखा जाएगा। जैसे फोर एक्स स्क्वायर आया ना, तो टू डिग्री वाला थ्री डिग्री के नीचे नहीं लिखा जाएगा, बल्कि टू डिग्री के नीचे लिखा जाएगा। तो इसको यहां से हटा देते हैं हम, यानी अब ये यहां लिखा जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है, नहीं तो माइनस ही नहीं होगा, डिग्री सेम होगी तभी माइनस होगा। तो यहां साइन हो चेंज हो जाएगा, माइनस करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगा। इसको एज इट इज उतार लेंगे क्योंकि इसके नीचे कुछ नहीं है, माइनस थ्री एक्स क्यूब हो जाएगा और यहाँ ये प्लस होगा तो क्या होगा, minus three x square plus four x, तो बड़े वाले की पावर लेंगे यानी प्लस है, और एक्स स्क्वायर आ जाएगा और प्लस सिक्स एक्स हो जाएगा यहाँ। ठीक है, चलिए टू को भी उतार लेते हैं। अब एक्स स्क्वायर को माइनस थ्री एक्स क्यूब बनाना है, तो माइनस थ्री से तो मल्टीप्लाई होगा ही होगा, एक एक्स की कमी है उसको भी लगा देंगे, तो माइनस थ्री एक्स क्यूब हो जाएगा। अब फिर देखिए यहां पर क्या है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टू ज़ा सिक्स और माइनस माइनस प्लस और एक्स प्लस सिक्स एक्स, तो अब एक डिग्री वाला है तो एक डिग्री के नीचे उतारेंगे, यानी प्लस सिक्स यहां लिखेंगे, एक्स स्क्वायर के नीचे नहीं लिखेंगे। फिर माइनस करेंगे इसको, ठीक है, ये साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ ये हो जाएगा जीरो हो जाएगा। एक्स स्क्वायर को एज इट इज जैसे है वैसे उतार लेंगे, ये तो जीरो ही हो गया, प्लस टू बचेगा। ठीक है, इसको चाहे थोड़ा छोड़ के लिख दें, चाहे कोई दिक्कत नहीं है, तो जीरो हो ही गया है। यहाँ माइनस टू था, ठीक है, तो यहाँ माइनस टू था, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर भी माइनस आएगा, रिमाइंडर जीरो होना चाहिए ना, फैक्टर है तो रिमाइंडर जीरो होगा। तो फिर से एक बार हम अब की वन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस टू और ये जीरो हो जाएगा। तो इस इक्वेशन को ऊपर वाली हम क्या लिख सकते हैं, जो डिवाइजर था हमारा x square minus two multiply by quotient two x square minus three x plus one, इसको आप क्वाड्रेटिक को सॉल्व करना जानते हो, जब करोगे तो आएगा two x minus one x minus one, तो या तो ये इक्वल्स टू जीरो होगा या तो ये होगा equals to zero, two x minus one equals to zero यानी x is equal to one by two, और यहां से कर लेते हैं x is equal to one, तो बाकी बचे रूट भी हमारे आ गए, यानी वन बाई टू और वन, ठीक है। तो फोर रूट्स इसके होंगे, एक तो रूट टू हो गया माइनस रूट टू और वन बाई टू और वन, तो ये चार इसके जीरोज आ गए, ठीक है। दो जीरोज हमको दिए हुए थे, दो हमने निकाले, ठीक है। इसको रूट्स भी कहते हैं, आगे क्लासेस में आप पढ़ोगे तो अक्सर इसीलिए जुबान से निकल जाता है रूट्स, ठीक है। तो हायर क्लासेस में इसको रूट्स ही कहते हैं, जीरोज नहीं। तो ये फोर इसके जीरोज आ गए, ठीक है। यहां पर आकर ये टॉपिक, इसका कॉन्सेप्ट खत्म होता है।
इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए या किसी और दूसरे सब्जेक्ट की और वीडियोस देखने के लिए आप यूट्यूब पे सर्च करना चैनल का नाम CBSE worldz, चाहे लोगो पे या फिर जहां CBSE worldz लिखा है उस पर आप क्लिक करोगे, फिर आपको होम वीडियो प्लेलिस्ट दिख रहा होगा, आपको प्लेलिस्ट पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो आप देखोगे ये CBSE class 10 वाला सेक्शन आ गया और तीन प्लेलिस्ट में दिख रही है। नीचे एक डाउन एरो होगी, उस पर आप क्लिक करोगे तो सारी CBSE class 10 की प्लेलिस्ट आपको दिख जाएगी। History, civics, economics, geography, science, maths. उसके नीचे मैथ्स के नीचे देखो साइंस की प्रीवियस ईयर, इसी तरह सारे सब्जेक्ट्स की प्रीवियस ईयर्स की प्लेलिस्ट है यहाँ पर। फिर मैप की है, वन शॉट वीडियोस की है, इंग्लिश की है, क्विज की है, इस तरह से सारी मिल जाएगी। और आप नीचे आओगे तो यहाँ class 10 math exercise exemplar ये अलग सेक्शन आ गया। यहाँ पर class 10 maths की चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट है, तो यहाँ से भी जो भी आप वीडियो देखना चाहते हो देख सकते हो। और दूसरा तरीका यह है कि आप वीडियो के नीचे राइट साइड कॉर्नर में एक एरो दी होगी, उस पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में सारे प्लेलिस्ट के लिंक दिए हुए हैं, तो वहाँ से भी आप प्लेलिस्ट देख सकते हो। मेरा Telegram group है, आप उसे भी ज्वाइन कर लो, फेसबुक पेज है उसे भी लाइक कर लो, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.